जय हिंद मेरे दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि ठीक होंगे। तो कल जो है Uttar Pradesh police कांस्टेबल की जो है इतिहास की सबसे बड़ी भर्ती आ चुकी है, जिसमें जो है साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों के लिए जो है भर्ती निकली है। तो इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें जो वैकेंसी है वो साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों पर जिसकी जो है भर्ती निकली है, और इसके जो फॉर्म स्टार्ट होंगे वो होंगे आपके सत्ताईस सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार तेईस से आपके फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे। और ये जो है सत्रह वो सोलह सोलह जनवरी 2024 तक आपके जो है फॉर्म भरे जाएंगे। सोलह दिसंबर 2024 तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे। और उसके बाद इसमें जो है फॉर्म फीस जो है चार सौ रुपये जो है आप जो है चार सौ रुपये देकर ये जो है फॉर्म भर सकते हो। उसके बाद जो है इसमें लास्ट डेट जो है फॉर्म जो फीस जो सबमिट करने की लास्ट डेट है वो है इसमें अट्ठारह अट्ठारह जनवरी 2024 इसमें जो है लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने की, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें <coughs> हालांकि जो है कुछ बंदों की उम्र निकल चुकी है इसमें, जनरल की जो है इसमें जो है अट्ठारह से बाईस एज दी हुई है और जो है कुछ बंदे की जो है एज निकल चुकी है। हालांकि ये जो है बहुत ही दुख की बात है, लेकिन फिर भी देखते हैं क्या होता है। इसमें जो है सुप्रीम कोर्ट में भी ये जो है केस गया हुआ है। और अब मैं आपको इसमें जो है कुछ बताना चाहूँगा कि क्या-क्या इसमें जो है दे के रखा है। इसमें आयु पुरुष के लिए जो है एक सात मतलब एक सात दो हज़ार तेईस को जो है अट्ठारह वर्ष का हो गया हो और जो है वही जो है इसमें जो है फॉर्म फिल कर सकता है और आयु प्राप्त कर लियो। और बाईस जनरल के लिए जो है बाईस वर्ष से जो है ज़्यादा करना हो। और जो मेरे भाई बंधु जो है ओबीसी से है वो जो है अपने सर्टिफिकेट जो है वो बनवा ले, जैसे कि आयु प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण, वो मूल निवास प्रमाण पत्र और जाति प्रमाण पत्र, ठीक है। और इसमें मैं आपको बता दूं कि जनरल की जो वैकेंसी आई है वो है चौबीस चौबीस हज़ार एक सौ दो वैकेंसी तो जनरल की है। और ई डब्ल्यू एस की है इसमें ई डब्ल्यू एस की है छः हज़ार चौबीस और ओ बी सी की है इसमें सोलह हज़ार दो सौ चौंसठ और अनुसूचित जाति की है इसमें जो है बारह हज़ार छः सौ पचास और अनुसूचित जनजाति की है इसमें बारह सौ चार, ठीक है। ये टोटल जो है मिला के साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों पर जो है भर्ती निकली हुई है। उत्तर प्रदेश इतिहास की जो है सबसे बड़ी भर्ती उत्तर प्रदेश की जो है निकली हुई है Uttar Pradesh police की, ठीक है। इसमें अब मैं आपको जो है थोड़ी इसकी syllabus के बारे में बता दूं और मैं आपको जो है इसकी जो है फिजिकल भी बताऊंगा कि फिजिकल में इसमें क्या-क्या चाहिएगा। जो इसमें जो है पुरुष के लिए इसमें जो है एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर हाइट चाहिएगी और उसके बाद चेस्ट चाहिएगी सेवेंटी नाइन सेंटीमीटर और जो फुलाव चाहिएगा पाँच सेंटीमीटर का, ठीक है। और लड़कियों के लिए इसमें हाइट चाहिएगी एक सौ बावन सेंटीमीटर, ठीक है। और जो है चेस्ट का उनके लिए कोई नहीं है। हालांकि इसमें जो है वजन का भी है, वेट पचास के जी से ऊपर होना चाहिए। और इसमें मैं आपको syllabus बताना चाहूँगा इसका कि syllabus में क्या क्या आएगा। syllabus में इसमें जो है आएगा आपकी एक तो हिंदी आएगी, Hindi, reasoning, Hindi, reasoning, math, math और आपकी जीएस, ठीक है, ये चार सब्जेक्ट आएंगे। और टोटल इनके जो है डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे। और नेगेटिव मार्किंग है इसमें वन बाय फोर्थ की, एक बटा चार की इसमें नेगेटिव मार्किंग है। और इसमें आपका जो है एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा, ठीक है, एक क्वेश्चन आपका जो है दो मार्क्स, दो मार्क्स का होगा, ठीक है। और इसमें जो है करीब करीब सैंतीस से अड़तीस क्वेश्चन इसके आएंगे, सैंतीस ही इसके आएंगे और सैंतीस अड़तीस जो है इसके आएंगे, सैंतीस से अड़तीस, ठीक है, और सैंतीस से अड़तीस क्वेश्चन जो है जीएस के आएंगे, ठीक है, जीएस में, ठीक है, जीएस में आपकी जो है करंट आएगी और आपका इतिहास, भूगोल जो है अर्थशास्त्र, साइंस आएगी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, ठीक है। उसके बाद आपकी जो पॉलिटी आएगी। और जो मैथ का पोर्शन है ना, मैथ में जो है अट्ठारह से बीस क्वेश्चन तो जो है आपके मैथ मैथ के आएंगे। और जो बाकी के बच्चे हैं सत्रह क्वेश्चन, सत्रह अठारह क्वेश्चन, उसमें जो है रीजनिंग आएगी। क्यों इसमें syllabus में दे के रखा है, दो पार्ट में डिवाइड किया है मैथ को। एक तो मैथ जो है सिंपली अर्थमेटिक मैथ है और जो एक है इसमें जो है रीजनिंग, मैथ में जो है रीजनिंग कंक्लूड है और इंक्लूड है, और रीजनिंग का पार्ट एक अलग से भी है, ठीक है। और इसमें जो है यूपीजी के, एक इसमें जो है यूपीजी के भी आएगी आपकी, यूपीजी के भी आपको पढ़नी है, ठीक है, यूपीजी के भी इसमें आएगी, ठीक है। तो बताया जा रहा है कि इसका एग्जाम ग्यारह फरवरी को, ग्यारह फरवरी 2024 को जो है इसका एग्जाम सुनने में आ रहा है। तो भाई जब फॉर्म आ गए हैं और फॉर्म को भरने के लिए भी जो है एक महीना पूरा नहीं दिया हुआ है, तो आप मान के चलिए कि आपका exam ग्यारह फरवरी 2024 तक हो सकता है। अगर नहीं हुआ तो ग्यारह फरवरी फरवरी के लास्ट तक हो सकता है। तो exam आपका जल्दी ही होने वाला है, ठीक है। इसमें ये बात हो गई। और इसमें क्या देख रखा है, और हाँ, इसका exam जो है ऑफलाइन इसका exam होने वाला है आपका, ऑनलाइन इसका exam नहीं होगा, ऑफलाइन exam होगा। और इन्होंने बताया है कि अगर जो है फॉर्म की संख्या, फॉर्म फिल करने की जो संख्या है अगर वो कम हुई तो आपका exam एक ही दिन एक ही शिफ्ट में होगा, लेकिन अगर फॉर्म ज़्यादा हो जाते हैं तो आपका exam जो है अलग-अलग दिन में अलग-अलग शिफ्टों में कराया जाएगा। एक ही इसमें बात, ये बात हो गई। और इसमें मैंने आपको बता दिया है कि आपको जो जो डॉक्यूमेंट क्या क्या बनवाने हैं। एक तो इसमें अगर आप ओबीसी से है तो आपका जो है जाति प्रमाण पत्र और जो है मूल निवास प्रमाण पत्र छः महीने से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, ठीक है। वो ये बात आप ध्यान रखिए।
और मेरे कुछ भाई बहन बोल रहे थे कि ये नोटिस कहाँ पर देगा, तो ये Uttar Pradesh police की जो ऑफिशियल साइट है U P P, U P P R कौन से हो, U P P, U P P B P B dot G O V dot in, यहाँ पर जो है आप जाके ये ऑफिशियल जो है नोटिफिकेशन ये आप देख सकते हैं। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपके पास सिर्फ सिर्फ जो है दो से चार महीने हैं, आप तैयारी में जो है जी जान लगा दीजिए, बहुत ही अच्छे से मेहनत करिए। जो है आपने जो है कुछ बंदे जो पहले से लगे हुए थे और जो एज में बाहर निकल गए हैं, तो जो बंदे इसमें आए हैं एज के क्राइटेरिया में, उनके लिए जो है बहुत बड़ा मौका है, ठीक है। सात हज़ार वैकें साठ हज़ार वैकेंसी जो है कम नहीं होती, बहुत बड़ी होती है। उत्तर प्रदेश के इतिहास में एक तो उनहत्तर हज़ार की जो है टीचर की भर्ती आई थी, एक सड़सठ की आई थी, और उसके बाद ये साठ हज़ार दो सौ चौवालीस ये सबसे बड़ी भर्ती है। मैं तो कहूँगी ऑल इंडिया में पुलिस में जो है सबसे बड़ी भर्ती जो है उत्तर प्रदेश सरकार ने निकाली हुई है। साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों पर जो है भर्ती निकली हुई है। और जो है Uttar Pradesh police है ये दो हज़ार ग्रेड पे की नौकरी है और इक्कीस सौ, इक्कीस हज़ार सात सौ इसका जो है मूल वेतन है। आप इक्कीस हज़ार सात सौ इसका मूल वेतन है और ये दो हज़ार ग्रेड पे की ये नौकरी है, ठीक है। ये हो गया। अब चार सब्जेक्ट है इसमें, हिंदी, रीजनिंग, मैथ, जीएस। सैंतीस से अड़तीस जो है हर एक सब्जेक्ट के क्वेश्चन आएंगे, डेढ़ सौ नंबर जो है डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे और एक सवाल जो है दो नंबर का होगा। तीन सौ नंबर की जो है टोटल ये आपकी जो है परीक्षा होने वाली है। एक बटे चार की इसमें नेगेटिव मार्किंग है। तो ऑल the best आप सभी को, जो है बहुत ही अच्छे से मेहनत कीजिए, कड़ी मेहनत कीजिए। एक सीट आपकी जो है पक्की है, साठ हज़ार दो सौ चौवालीस सीट है, सात हज़ार दो सौ तैंतालीस सीट जो है मान के चलिए, एक सीट अपनी पक्की कर लीजिए, ठीक है। जय हिंद।